तो पिछली वीडियो में जैसे कि मैं आपको बता रहा था कि गाड़ी का इंजन जो है Hyundai आई ट्वेंटी में, और बेसिकली Hyundai बोल लो आप, कि इन्होंने चेंजेस करे हैं 1.2 कापा इंजन में, जो कि अब ये लोग इसको एडवांस्ड कापा इंजन बोल रहे हैं। तो इसकी बुकलेट मैं जैसे खोलूँ तो इसमें देखने को मिलेगा काफ़ी मतलब इसमें चीज़ें लिखी हुई हैं। ये जिसके पास गाड़ी होगी खैर वो तो देख ही लेगा, बट मेन चीज़ जो मेरे देखने में ये है, जो कि मैं शुरू से कहता था सबको अपनी वीडियोस में, जो मेरे पास पहले पुरानी गाड़ी थी उसमें मैं वीडियोस बनाता था, उसमें भी ये लिखा हुआ था। ये मेंटेनेंस आइटम में देखो लिखा है engine oil and engine oil filter, ठीक है। ये आर लिखा है, आर मतलब रिप्लेस, रिप्लेस कर दो, चेंज कर दो। अब इसमें दो लिखे हैं, one point zero T G D I, one point zero T G D I ये वो इंजन है जो कि हज़ार सी सी टर्बो वाला इंजन है, ठीक है, तीन सिलेंडर वाला। और ये एडवांस्ड कापा जी वन पॉइंट टू जो कि अपनी गाड़ी नॉर्मल वाली में है, ठीक है। अब इसमें देखो क्या लिखा है, एवरी फाइव थाउजेंड किलोमीटर, ठीक है, या छः महीने, ठीक है। और ये है जो नॉर्मल वाला, इसमें लिखा है एवरी पचहत्तर सौ किलोमीटर या फिर छः महीने। अब आप सर्विस सेंटर में जाओ, सर्विस सेंटर में क्या बोलते हैं लोग, या फिर आपने बहुत सुना होगा वीडियोस वगैरह में लोग बोलते हैं दस हज़ार किलोमीटर चलेगा जी ये इंजन है, दस हज़ार किलोमीटर से। भाई साहब दस हज़ार में इंजन की मैया एक हो जाती है, मैया बहन, ठीक है ना, समझ गए होंगे बंदे, कुछ नहीं बचता, कूड़ा जहर बन जाता है वो इंजन के अंदर ही, ठीक है। अब अगर ये कंपनी पाँच हज़ार किलोमीटर बोल रही है तो ये अपना जो नॉर्मल वाला इंजन है ये चलो आठ हज़ार मान लो, ठीक है, पचहत्तर सौ किलोमीटर या छः महीने का टाइम, गाड़ी आप चला रहे हो या खड़ी है ये कम चलती है, छः महीने हो गए चेंज करा दो, या फिर छः महीने के पहले पचहत्तर सौ किलोमीटर या सात हज़ार या छः पैंसठ सौ हो गए चेंज करा दो, ठीक है। अब, अब बाकी चीज़ें हैं जो ये, ये देखो एयर फिल्टर, अब इस पर ये are replace more frequently depending on the condition. अगर तो मिट्टी विट्टी वाली कहीं जगह पे आप ज़्यादा रहते हैं जहाँ धूल मिट्टी बहुत उड़ती है, गाँव में भी जो थोड़े पुराने जहाँ रोड वगैरह नहीं बनी हुई, तो भाई साहब इसको हर सर्विस में चेंज करा दो, क्योंकि अगर यहाँ से मिट्टी जहाँ घुसेगी ना तो अंदर जाके पिस्टन के रिंग काटेगी और इंजन होगा खस्सी बहुत जल्दी, ठीक है। उसके बाद ये स्पार्क प्लग, स्पार्क प्लग चलो ठीक है, ये इस पर ये वही लिखा हुआ है, फिर replace more frequently depending on condition, जितनी ज़्यादा किलोमीटर गाड़ी चल जाती है दस हज़ार पे चेंज करा देने चाहिए। अब ये गाड़ियाँ जो बी एस सिक्स की बनी है ये तो भाई है ही खस्सी, मैं साफ बोलता हूँ, क्योंकि इसमें देखो ये ऑयल चेंज का इंटरवल मतलब ये कर दिया इन्होंने जल्दी छः महीने का, ठीक है।
अब ड्यूअल क्लच का ये तो चलो ये जो डी सी टी इसी के अंदर ही होता है तो फिर इसमें कोई ज़रूरी नहीं है, बाकी और दिखाता हूँ। अब आ जाओ इस पर ठीक है जी, ऑयल ग्रेड पे। अब ये जितनी भी गाड़ियाँ हैं, ठीक है, बी एस सिक्स जितनी भी हैं, इन सब में ज़ीरो डब्ल्यू ट्वेंटी का ऑयल यूज़ करने के लिए कंपनी बोल रही है, इसके अलावा कोई नहीं यूज़ करना। अपने मारुति वाले जो सुजुकी वाले हैं वो ज़ीरो पॉइंट सिक्सटीन सोलह तक पहुंच गए हैं, ठीक है। अब ये एक क्वेश्चन पुटअप करता है कि ज़ीरो डब्ल्यू ट्वेंटी और ये फाइव डब्ल्यू थर्टी ये वाला, ठीक है, जो पहले के इंजनों में हम यूज़ करते थे, ये जो है इंजन इसके ऑयल जो इसके अंदर हम यूज़ कर सकते हैं ज़ीरो डब्ल्यू ट्वेंटी के और फाइव डब्ल्यू थर्टी यूज़ कर सकते हैं। तो इसका भाई जवाब है ना, क्योंकि यहाँ पे कहीं ऑप्शन नहीं दिया हुआ। बट अगर तुम इस इंजन पे जाओगे तीन सिलेंडर टर्बो वाला, तो इसमें भाई आपको बहुत सारे ऑप्शन दे रखे हैं। ये भी जो है अपनी सिचुएशन या फिर जहाँ पर रहते हो उसके हिसाब के साथ ही चेंज कर सकते हो आप, ठीक है। ज़ीरो डब्ल्यू थर्टी आ गया, zero W five W thirty, five forty. But ये जो नॉर्मल एडवांस का इंजन है भाई, इसमें ट्वेंटी ही यूज़ करना है आपने, ठीक है। और ये जो इसके आगे ये लगा हुआ है, स्टार बना हुआ है, तो इसका भी पढ़ लो। If mineral oil और semi synthetic oil is use, it is severe maintenance condition in terms of engine oil change. देख लो भाई, ये भी लिख दिया सीवियर मेंटेनेंस कंडीशन, मतलब भाई बहुत ध्यान रखना है आपने <laughs> इंजन ऑयल अगर आप मिनरल यानी नॉर्मल या फिर सेमी सिंथेटिक यूज़ कर रहे हो तो भाई बहुत ध्यान रखना है और टाइम से पहले ही चेंज करवा देना है। जो छः महीने या पचहत्तर सौ किलोमीटर टाइम दिया है उससे पहले ही कराओ चेंज, ठीक है जी। बस और कुछ नहीं है इसमें लिखा हुआ खा, खास कुछ जो आपको बता पाऊँ। मेन यही था क्योंकि लोगों में बहुत इस चीज़ को लेके चल रहा है कन्फ्यूज़न कि ज़ीरो डब्ल्यू ट्वेंटी में हम फाइव डब्ल्यू थर्टी यूज़ कर सकते हैं, तो भाई नहीं कर सकते। वो कंपनी अगर कर सकते तो यहाँ लिख के देती जैसे इसमें दे रखा है इस इंजन में, ठीक है। बस यही है। और थोड़ा इन्फॉर्मेशन वाली वीडियो लगी तो भाई लाइक सब्सक्राइब कर देना चैनल को।